अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। तो जी व्लॉग मैंने स्टार्ट किया है सुबह से, यहाँ पर हो रहा है सुबह का टाइम। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मैं डिस्पेंसर वगैरह जो है ना फिल कर रही हूँ, जो मैंने नए मंगाए थे। तो सॉस वगैरह भी मैंने रखना था तो बस वो सब रख दिया। और उसके बाद जो है ना मैंने तैयारी कर ली थी ब्रेकफास्ट की। और आज जो है ना बहुत ही Healthy सी मैं आप लोगों को एक laddoo की रेसिपी दूँगी, यानी एक Healthy laddoo है जो कि आजकल सोशल मीडिया पर जो है ना काफ़ी वायरल हो रही है। और उसे जो है ना मैंने बनाया है और बनाने के बाद मैंने उसे आजमाया है, काफ़ी Healthy है। तो मैंने सोचा कि ना आप लोगों के साथ आज उस laddoo की जो है ना रेसिपी मैं शेयर कर दूँ। तो बस यहाँ पर देखिएगा नाश्ता मज़ेदार सा हमने बना लिया था, ऑमलेट बनाया मैंने और ये ब्रेड्स वगैरह सेके थे। और बस चाय नाश्ता करने के बाद मैं किचन में वापस आ गई थी। और ये जो सॉस की बोतल खाली हुई है ना, इसमें मैंने लगा दिया मनी प्लांट। तो जी पानी में जो है ना इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो जाती है। और इससे पहले भी जो है ना मैंने ये काम किया है और इतनी उसकी जड़ें मजबूत हो जाती थी ना, उसके बाद में जाकर उसे गमले में शिफ्ट कर देती थी। तो बस ये सॉस की बोतल खाली थी तो मैंने सोचा कि थोड़ा सा नया लुक भी हो जाएगा, कुछ अपडेट हो जाएगा किचन। तो वैसे भी जो है ना मुझे बहुत पसंद है हरे प्लांट जो है ना किचन वगैरह में लगाना, क्योंकि ऑलमोस्ट हमारा टाइम जो है ना किचन में ही बीतता है। तो बस जी यहाँ पर जो है ना बाकी के सारे काम भी हो गए थे और सारी साफ़ सफाई देखिएगा हो गई है। और अब जो है ना दोपहर का टाइम था, तो जी मैंने बनाना था desi ghee, यानी कि घर पर ही जो है ना मैं बना के रख चुकी हूँ उसे। और पहले भी जो है ना आप लोगों ने व्लॉग में देखा होगा कि मैं मलाई जो है ना जमा करती रहती हूँ और उसके बाद जो है ना उसका desi ghee निकाल देती हूँ। और ये जो लेफ़्ट ओवर बचा हुआ ना, ये जो खुरचनी से कभी भी मत फेंकिएगा, ये भी जो है ना बहुत ही मज़े की लगती है। इसमें थोड़ा सा शक्कर डालकर भी जो है ना आप बच्चों को दे सकते हैं, या फिर कलाकंद जैसा ना एक डेजर्ट बनता है, उसकी रेसिपी मैं फिर कभी शेयर करूँगी। और देखिएगा कितनी आसानी से जो है ना घर पर ही बन गया है हमारा desi ghee. और इसका कलर जो है ना येलो इसलिए आया है क्योंकि मैं इसमें थोड़ा सा हल्दी जो है ना ऐड कर देती हूँ। और ऊपर जो जार है ना उसमें है रेडीमेड desi ghee, और नीचे जो जार है ना वो मैंने देखिएगा घर पर ही बनाया है। दोनों का कलर कितना सिमिलर है आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा प्लांट कितना अच्छा लग रहा है। तो बस मैंने इस बोतल को जो है ना कॉर्नर पे ही रख दिया था। तो बस किचन की भी जो है ना सारी साफ़ सफाई हो गई थी। और उसके बाद मैंने देना था आप लोगों को laddoo की रेसिपी। तो बेटी भी जो है ना मेरी बहुत एक्साइटेड है, छोटी वाली मेरे आसपास ही घूम रही, कोई नई रेसिपी मैं ट्राई करने वाली होती हूँ ना तो वो सबसे ज़्यादा जो है ना खुश हुई भी होती है कि मैं भी जो हूँ ना आपके साथ आपकी हेल्प करवाऊँगी। तो बस आप देख सकते हैं यहाँ पर आपने लेना है भुना हुआ चना, और छिलकों के साथ भी आप उसे ग्राइंड कर सकते हैं, बिना छिलकों के भी आप ग्राइंड कर सकते हैं। इसमें जो है ना चना, मखाने और बादाम और तीनों की क्वांटिटी मैं आप लोगों को बता दूँ सेम रखिएगा, इसलिए मैंने एक ही देखिएगा डिश लिया है इसमें आप लोगों की आसानी के लिए, और उसी में देखिएगा सारी चीज़ें डाल रही हूँ। अच्छा जी, अब मैंने ले लिया है बादाम और इसकी भी क्वांटिटी मैंने सेम रखी है, इसी डिश में मैं डाल रही हूँ ताकि आप लोग जो है ना देख सकें कि जो है ना इसकी क्वांटिटी सेम है। और इसको भी जो है ना हम अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे, इसका भी पाउडर बना के रख लेंगे।
अच्छा जी, यहाँ पर मैंने ले लिए मखाने, इसे भी जो है ना अच्छी तरह से ग्राइंड करके हमने निकाल लेना है। और ये इतनी झटपट से laddoo बन के तैयार हो जाएंगे ना, आप इसे बिल्कुल ट्राई करिएगा, ज़रूर करिएगा। और यहाँ पे हम लोगों को लग रही थी भूख, तो बस यहाँ पर देखिएगा हमने कुकर में ही बना लिया था Pasta, बिल्कुल देसी स्टाइल में। और ये इतने मज़े का बनाया ना, यानी कि कुकर में डाल के ना सारी चीज़ें और हमने लगा दी थी सीटी। <laughs> तो बिल्कुल जो है ना देसी स्टाइल में हमने इसे बनाया और देखिएगा कितना टेम्पटिंग लग रहा है ये।
Two hours later.
अच्छा जी, यहाँ पर ले लिया मैंने पैन और उसके बाद देखिएगा इसमें डाल दिया मैंने desi ghee और ये सारे पाउडर जो हमने बना के तैयार रखे ना, यानी कि भुने हुए चने, बादाम और मखाने, इन तीनों को जो है ना हम अच्छी तरह से रोस्ट करेंगे इस desi ghee में। तो धीरे धीरे जो है ना इसमें से अच्छी सी खुशबू आएगी, आप देखिएगा। और बस ये जले नहीं तो इसे जो है ना हल्की आंच पर ही आप भूनेंगे। और यहाँ पर देखिएगा मेरी बेटी आ गई है, मेरी हेल्प जो है ना कर रही है वो हर दो मिनट में आकर, मम्मा आप क्या करूँ आप क्या करूँ। तो मैंने कहा तुम जो है ना दो तीन इलायची कूटो और उसमें जो है ना डाल दो। <laughs> तो यहाँ पर देखिएगा मैंने ले लिए हैं ये गुड़ की डलियाँ हैं, ये मैंने चार डली ली है और थोड़ा सा इसमें जो है ना मैंने पानी मिला दिया और उसके बाद जो है ना इसका एक सिरप बना के रख लेंगे हम। तो जी काफ़ी Healthy laddoo है ये, वैसे भी जो है ना सर्दियाँ आ रही हैं तो इसे आप जो है ना बनाकर स्टॉक करके रख लें और सुबह सुबह जो है ना नाश्ते में इसे ज़रूर लीजिए, या फिर जब भी आपको क्रेविंग हो ना कुछ मीठा खाने की तो आप इसे ले सकते हैं। बॉडी पे जितना भी पेन है, जितनी भी कमज़ोरी है ना, इससे चली जाएगी इंशाल्लाह। और मैं भी इसे जो है ना रेगुलर खा रही हूँ और बच्चे भी जो है ना खा रहे हैं, बहुत टेस्टी है ये। तो इसे जो है ना ज़रूर बना के रखिएगा। तो यहाँ पर देखिएगा मिक्सचर हमारा अच्छी तरह से रेडी हो गया है। इसमें जो है ना अब मैं गुड़ का सिरप डालती जाऊँगी और इसे जो है ना अच्छी तरह से मिक्स करती जाऊँगी। तो बस जी इसके बाद जो है ना हमने अच्छी तरह से इसे मिक्स कर देना है और उसके बाद अपने हथेलियों में जो है ना थोड़ा सा आपने desi ghee डालना है, यानी कि हथेलियों को जो है ना ग्रीस कर लें आप और उसके बाद जो है ना इसे laddoo का शेप दे दें। तो बस इसमें और कोई भी बड़ा काम नहीं है, मैंने भी जो है ना बस कुछ ही मिनटों सेकंडों में समझिएगा ये जो है ना बना के रख दिया है। आप भी इसे बनाइएगा और ज़रूर खाइएगा और सबको खिलाइएगा और तारीफ़ जो है ना पाइएगा। तो बस जी यहाँ पर Healthy सा जो है ना हमारा laddoo, ये Viral laddoo तैयार हो गया है। और बस उसके बाद जो है ना किचन की मैंने साफ़ सफाई कर ली थी। और यहीं तक था आज का मेरा एक छोटा सा व्लॉग। मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।